Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे आप सभी को पता है कि Diploma Of Pharmacy के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, तो जो पुराना शेड्यूल था उसको रिवाइज़ किया गया है फॉर द स्टूडेंट्स जो भी Diploma Of Pharmacy में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो NEW Schedule कुछ ऐसा है कि जो लास्ट डेट थी Diploma Of Pharmacy के एडमिशन की रजिस्ट्रेशन की, यानी जो भी स्टूडेंट्स Diploma Of Pharmacy में एडमिशन लेना चाहते हैं उनकी लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है। यहाँ पे आप टेंथ ऑफ जुलाई तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर एप्लीकेशन आप टेंथ ऑफ जुलाई तक कर सकते हैं। इसके बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, यहाँ पे आपको दो मोड दिए गए हैं। एक दिया गया है ई स्क्रूटिनिटी मोड और दूसरा है फिजिकल स्क्रूटिनिटी मोड। यानी फिजिकल वे में आपको एफसी सेंटर पे जाके विजिट करना होगा और अपना जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको वेरीफाई कराना होगा। तो उसके लिए यहाँ पे लास्ट डेट दी गई है टेंथ ऑफ जुलाई। इसका मतलब टेंथ ऑफ जुलाई के पहले आपको आपका रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट करना है प्लस वेरिफिकेशन भी कंप्लीट करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप फिजिकल स्क्रूटिनिटी मोड को ही हमेशा चूज़ कीजिए, यानी आप अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो एफसी सेंटर पे लेके जाइए, उन्हें वेरीफाई कराइए, वो प्रोसीजर जल्दी से ईजिली कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद अगर आपके फॉर्म में कोई गड़बड़ होती है या कोई क्वेरी निकलती है तो भी आप एफसी सेंटर पे पर्सनली जाके विजिट कर सकते हैं और उस क्वेरी को सॉल्व कर सकते हैं। लिस्ट ऑफ एफसी सेंटर यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद जब आप अपना वेरिफिकेशन प्लस ऑनलाइन एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन, ये दोनों चीज़ें कंप्लीट कर लेंगे टेंथ ऑफ जुलाई के पहले, उसके बाद आपकी Provisional Merit list डिस्प्ले की जाएगी। दो दिन बाद यानी ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को आपको आपकी Provisional Merit list दी जाएगी। इसके बाद अगर कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके फॉर्म में कोई ग्रीवेंसेस आते हैं, कोई क्वेरी आती है, कोई प्रॉब्लम आता है रिलेटेड टू द डॉक्यूमेंट या फिर स्पेलिंग्स में, तो आपको ड्यूरेशन दिया गया है एक करेक्शन के लिए, यानी आप अपना करेक्शन कर सकते हैं फॉर्म में थर्टीन्थ ऑफ जुलाई से सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई के बीच में। यहाँ पे आपको थर्टीन्थ ऑफ जुलाई से सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई के बीच में आपको जो भी क्वेरी है, जो भी ग्रीवेंसेस है जो आपके फॉर्म में आए हैं, वो कम्प्लीटली वेरीफाई करके करेक्ट करने हैं ताकि आगे फर्दर एडमिशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो उनके लिए डेट्स दी गई है थर्टीन्थ ऑफ जुलाई से सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई के बीच में। इसके बाद सारे करेक्शंस कंप्लीट होने के बाद एंड फॉर्म कंफर्म और वेरीफाई होने के बाद एफसी सेंटर से आपको आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट दी जाएगी और वो फाइनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होंगी एटीन्थ ऑफ जुलाई को। एटीन्थ ऑफ जुलाई को जब आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होंगी तो तुरंत ही हमारे जो cap round के फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाते हैं। यानी सबसे पहले आपको cap round के फॉर्म में क्या करना होता है, पहले आप अपने कॉलेजेस का नेम सेलेक्ट करते हैं, जिस भी कॉलेज में आप इंटरेस्टेड हो एडमिशन लेने के लिए वो ऑप्शन फॉर्म फिल करते हैं। ऑप्शन फॉर्म आपको आपके लॉगिन के थ्रू ही फिल करना है, यानी जो भी आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड है आप अपने एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे और वहाँ पे आपको एक ऑप्शन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा और वहाँ पे आपको उस पर क्लिक करके पूरा ऑप्शन फॉर्म फिल करना है।
उसे कंफर्म करना है एंड फर्दर cap round में पार्टिसिपेट करना है। तो इस तरह से जो cap round का शेड्यूल होगा, जो भी इंपॉर्टेंट डेट होंगे cap round की, वो शेड्यूल ज़रूर आपके साथ जल्द से जल्द शेयर किया जाएगा। जैसे ही फाइनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होती है उसी के बाद आपको आपका cap round का जो शेड्यूल होता है वो यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं the list of FC centre दिया गया है, यानी जो भी आपका नियरेस्ट एफसी सेंटर है आप उसे जाके विजिट कर सकते हैं और आपके जो भी क्वेरी है उसे सॉल्व करा सकते हैं। एंड जल्द से जल्द आप अपना फॉर्म फिल कर लीजिए, क्योंकि जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन एंड वेरिफिकेशन की वो है टेंथ ऑफ जुलाई। इसके बाद एक्सटेंशन मिलेगा या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो जो भी स्टूडेंट्स Diploma Of Pharmacy में एडमिशन लेना चाहते हैं वो जल्द से जल्द टेंथ ऑफ जुलाई को के पहले, मोस्ट प्रोबेबली टेंथ ऑफ जुलाई के पहले आप अपना रजिस्ट्रेशन एंड वेरिफिकेशन कंफर्म कर लीजिए। तो इस तरह से ये था schedule for the admission of diploma of pharmacy students. इसके बाद जो नया शेड्यूल आता है वो श्योरली आपको अपडेट कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.